हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से स्वागत है नई रेसिपी के साथ। आज हमने बहुत ही स्पेशल नई रेसिपी बनाई है, malai roti बनाई है। तो देखिए इसके साथ में इसके बचे हुए दूध का मैंने स्पेशल कलाकंद बनाया है, वो भी बहुत ही जल्दी मिनटों में। तो ये आपको एकदम नई रेसिपी है, आपको इसकी ज़्यादा वीडियो नहीं मिलेंगे। तो देखिए मैंने एक पैन लिया है, उसके अंदर थोड़ा सा पानी डाला है ताकि दूध लगे नहीं, और एकदम फुल फैट क्रीम दूध लेना है, मिल्क लेना है, जिससे हमारा ये जो malai roti रेसिपी है बहुत अच्छी बने। तो देखिए हाई फुल फ्लेम रखनी है हमें ताकि जल्दी से दूध एक बार गर्म हो जाए। तो देखिए आपके पास में अगर बचा हुआ दूध है वो भी आप काम में ले सकते हैं, बट ये ध्यान रखना है कि एकदम अच्छी क्वालिटी का दूध होगा ना तभी ये malai roti अच्छी से बनेगी। तो देखिए फ्रेंड्स एक बार दूध गर्म हो गया, अब हमें क्या करना है, इसमें फ्लेम को कम करना है। कम करेंगे और फिर वापस से इसको बंद करेंगे, तब जाके ये इस पर जो मलाई आती है ना, जैसे हम दूध को गर्म करते हैं उसके बाद में कैसे मलाई आती है, उसी तरीके से हमें इसके साथ इसमें हमें करते रहना है। तो देखिए फ्रेंड्स थोड़ी देर हमने इसको ऐसे ही बॉईल किया है ताकि और अच्छे से गाढ़ा हो जाए, बट फ्लेम को एकदम कम रखना है। इसमें कुछ बातों का हमें ध्यान रखना है ताकि ये malai roti एकदम परफेक्ट बने। एक बार बनाएँगे खाएँगे तो आपको पता चलेगा कि कितनी टेस्टी बनती है, और इसमें मेहनत बहुत ज़्यादा लगती है ना, तो ये हर जगह नहीं मिलती है। तो देखिए जो खाने पीने के शौकीन हैं वो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें और एक बार malai roti बनाएं। और अब देखिए लेयर कैसे बन चुकी है ना, मोटी एकदम थिक लेयर बन गई है। अब वाप-, वापस से गैस को चालू करेंगे और उसी तरीके से हम वापस से इसको एकदम सिम रखना है। फ्लेम हाई नहीं रखनी है और ना ही मीडियम रखनी है, सिम रखनी है, ताकि हम इसको एकदम सब, सिम करेंगे ना तो ये एकदम लेयर देखिए साइड में पैन के एकदम किनारे किनारे कैसे एकदम सेट हो गई है। तो जितना हम इसको बॉईल करेंगे ना दूध को थोड़े थोड़े गैप से, उतनी बार में ये लेयर एकदम मोटी होती जाएगी। और एकदम जब हम इसको बाहर निकालेंगे ना, और देखिए दूध इतनी बार बॉईल होता है तो दूध से कितनी सारी मिठाइयाँ बनाते हैं हम, पर सबको बनाने का तरीका अलग-अलग होता है। तो देखिए हम इतनी बार दूध को बॉईल करते हैं तो इस मलाई के अंदर भी बहुत ही स्पेशल टेस्ट आ जाता है। वो एकदम कच्ची जैसे नहीं लगती है मलाई, और एकदम बहुत ही टेस्टी इसका टेस्ट आता है। तो देखिए इस टाइप से अब ये लेयर कितनी गाढ़ी हो गई है ना, इसको मैंने चार से पाँच बार इसे प्रोसेस किया है। तो फ्रेंड्स आपको जब तक लगे कि आपकी गाढ़ी नहीं हुई है तब तक आपको ये करना है। अब साइड से हम हल्का सा साइड करके इसका सारा एक्स्ट्रा दूध जो भी है वो भी हम बाहर निकाल देंगे। अब ये जब तक ठंडी होती है दूध जो मलाई, तब तक हम सिरप बना लेते हैं। तो एक पैन के अंदर मैंने थोड़ा आधा बाउल जितना शक्कर लिया है और उसमें मैंने एक आधा बाउल जितना ही पानी डाल दिया है। अब देखिए फ्रेंड्स इसको हमें ना एकदम चाशनी नहीं बनानी है, तार वाली चाशनी नहीं बनानी है। अब हमें इसे का रस ही बनाना है। तो देखिए इसको चम्मच से चलाते रहे ताकि बिल्कुल भी लगे ना। थोड़ा सा मैंने इसमें फ़ूड कलर डाला है। अगर आप पसंद नहीं करते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं, केसर के धागे काम में ले सकते हैं। अब देखिए दो उंगलियों के बीच में आप इसको देखिए एकदम जैसे शहद होती है ना, वैसा हमें रस बनाना है। बस चिप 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 करनी चाहिए दो उंगलियों के बीच में, है ना, उतना ही हमें इसको तैयार करना है। अब गरम गरम ही उसके ऊपर काम में लेंगे ना तो हमारी ये जो आ, malai roti है बहुत टेस्टी बनेगी। अब देखिए फ्रेंड्स, आपके पास में कुछ भी जो गोल कट करने वाला है वो कीजिए, चाहे ऐसा रोल है, चाहे कटोरी है, चाहे और भी कोई आ, सामान है जिससे आप इसको कट कर सकते हैं। तो देखिए एकदम छोटे छोटे पीसेस में हम कट कर रहे हैं फ्रेंड्स, क्योंकि हम घर पर बना रहे हैं और घर पर हम कोई बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बना रहे हैं, तो हमें इसको बहुत टेस्टी भी बनानी है। और आप ज़रूरी नहीं है एक साथ में आपका राउंड रोल कटे, थोड़ा हल्का इधर उधर भी कट सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स अपन जब ट्राई करेंगे बनाएंगे बट टेस्ट बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स। आप एक से दो बार बनाएंगे तो इसमें भी आप और अच्छे से बना पाएंगे। तो देखिए एकदम कैसे एकदम गाढ़ी थिक लेयर बन गई है। आप इसको फ्रीज़ में रखकर ठंडा खाए, बहुत टेस्टी लगती है। अब देखिए इसको वो चाशनी थोड़ा ठंडा होती है, जब तक जो दूध बचा हुआ था ना उसका मैंने क्या किया है, उसमें जो और दूध था वो सारा मिक्स कर दिया और इसमें नींबू सत का जो पानी होता है ना, दो तीन ड्रॉप जितना इसमें मैंने डाल दिया और फुल फ्लेम पे इसको हम चला रहे हैं। अब देखिए दूध पहले से ही बहुत गाढ़ा हो रखा है, तो हमें कलाकंद बनाने के अंदर बिल्कुल भी समय नहीं लगना है। और ये जो हम दूध गाढ़ा हो रखा है इसीलिए हम अभी इस वक्त नींबू का जो दो तीन ड्रॉप है वो डाल रहे हैं। अगर स्टार्टिंग होती तो हम नहीं डालते फ्रेंड्स। मैंने इसकी रेसिपी भी शेयर की हुई है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेक करके उसको भी अच्छे से वॉच कर सकते हैं। तो देखिए एकदम इसमें नींबू सत डालने से क्या होता है, इसमें दाने पड़ जाते हैं जिससे एकदम टेस्टी कलाकंद बनता है। अब देखिए फ्रेंड्स, हम इस पर जो शुगर सिरप बनाई है ना वो इस पर डालेंगे और वहाँ पे हमने फ्लेम को थोड़ा कम कर दिया है ताकि वो कलाकंद अच्छे से सेट हो जाए। अब देखिए इसको हम उसके अंदर तो डाल नहीं सकते, चाशनी के अंदर, सिरप के अंदर, तो हम इसमें क्या करेंगे, इसके ऊपर ही हम हल्का हल्का शुगर सिरप डाल देंगे और ड्राई फ्रूट ड्राई फ्रूट डाल के हम इसको गार्निश करेंगे। तो देखिए सब तरफ हम इस टाइप से चम्मच से शुगर सिरप को फैला देते हैं और इसके साथ में बनाते हैं प्रेम प्याला, बट मैंने यहाँ बनाया है कलाकंद, तो इसका कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा लगेगा और कलाकंद खाने में इतना टेस्टी लगेगा। अब देखिए इसको पिस्ता कतरन से मैंने इसको गार्निश किया है, इस पर इलायची पाउडर डाला है, थोड़ा सा आप जायफल पसंद करते तो उसका पाउडर भी डालिए और केसर की धागे डालें। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी malai roti बनके तैयार हो गई है। आपको मेरी रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना।
और लाइक करना और अपने प्यारे प्यारे कमेंट भी ज़रूर करना। और ये फ्रीज़ में ठंडी रख के खाना बहुत ज़्यादा टेस्ट लगेगी। मैं थोड़ा ठंडा रख के खाई थी, मुझे बहुत अच्छी लगी थी। और इसमें जब हम मलाई को बाहर निकालते हैं ना तो इसमें थोड़ा दूध की मात्रा जहाँ तक हो न के बराबर आए तो बहुत अच्छा है। बट आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि आपको ये मार्केट में ज़्यादा नहीं मिलेगी, क्योंकि बहुत कम जगह है जो ये बनती है। अब देखिए वो हमने इसको गार्निश किया है। इधर हमारा ये कलाकंद बनके भी तैयार हो गया है। शक्कर हम इसके अंदर चीनी जो शुगर है वो आप अपने स्वाद अनुसार थोड़ा सा डालिए। मैंने इसमें दो से तीन टेबल स्पून जितना डाला है और ये हमारा कलाकंद बनके भी तैयार हो गया। अब इसको थोड़ी देर के लिए इसको मिक्स कर देते हैं। अब देखिए इसमें एक एक दाना से दाना पड़ा है जो हमने इसमें डाला था। तो ये हमारे कलाकंद रेसिपी भी तैयार है और साथ में malai roti भी तैयार है। अब रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें।